सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, अगर आप लोगों के पीसी या लैपटॉप की मेमोरी फुल हो चुकी है और आप अपने लिए एक सबसे बेस्ट एक्सटर्नल हार्ड डिस्क चाहते हैं तो आप लोगों ने एकदम सही वीडियो पे क्लिक किया है, क्योंकि इंडिया में कौन-कौन सी बेस्ट हार्ड डिस्क फिलहाल के टाइम पे आप कंसिडर कर सकते हो, उन सभी के बारे में हम आपसे इस वीडियो में बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले तो यहाँ पे बात करते हैं कि हार्ड डिस्क लेने से पहले हमें क्या जानना चाहिए। और दोस्तों, हार्ड डिस्क लेने से पहले अगर आप लोग सोच रहे हो कि आप लोगों को अच्छी स्टोरेज कैपेसिटी चाहिए और एक ड्यूरेबल हार्ड डिस्क चाहिए, तो आप लोग डेफिनेटली अपने लिए एक बहुत ही गलत ऑप्शन चूज कर सकते हो, क्योंकि there is so much more into hard disk nowadays. तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ कि हार्ड डिस्क में क्या-क्या जरूरी होता है आजकल और हमें किन-किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। उससे पहले अपना नाम बता देता हूँ दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है Prashant Chaudhary, welcome to product Bazar. और अगर आप नए हो, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हो ना, तो मेक श्योर अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दे अभी के अभी, क्योंकि आप लोगों के लिए ऐसी ऐसी काम की वीडियोस हम लाते रहते हैं। अब हार्ड डिस्क की बात चल रही है तो हार्ड डिस्क में एक कॉमन सी चीज है, सबसे ज्यादा हम लोग क्या देखते हैं, सबसे मेन हम लोग देखते हैं रीड राइट स्पीड। और ये ऑब्वियस भी है, जितनी अच्छी रीड राइट स्पीड आपके हार्ड डिस्क की होगी उतनी ज्यादा आपकी हार्ड डिस्क अच्छे से काम करेगी, परफॉर्म करेगी। दूसरी चीज होती है ऑब्वियस, वो है ड्यूरेबिलिटी, क्योंकि हार्ड डिस्क बहुत छोटा सा कंपोनेंट होता है, कहीं गिर जाए या लग जाए तो खराब नहीं होना चाहिए, ड्यूरेबल यहाँ पर होना चाहिए। तीसरी चीज होती है स्टोरेज, एक टीबी की है, 512 जीबी की है या 2 टीबी की है या 4 टीबी की है। तो ये तो तीन चीज हो गई नॉर्मल दोस्त। लेकिन जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज होती है ना, वो होती है आपके हार्ड डिस्क का डेटा, क्योंकि हार्ड डिस्क एक ऐसी चीज होती है कभी खराब भी हो सकती है या गुम भी सकती है, चोरी भी हो सकती है। तो ऐसे में आप लोगों का डेटा बेहद कीमती रहता है जो कि हार्ड डिस्क के साथ में चला जाता है। तो यहाँ पर मार्केट में आजकल ऐसे ऐसे ऑप्शन आप लोगों को मिलने लग गए हैं जिनमें आप लोगों को हार्ड डिस्क के साथ साथ में डेटा रिकवरी भी मिलती है। क्योंकि अगर आप लोगों की हार्ड डिस्क खराब हो जाती है और आप लोग बाहर जाते हो हार्ड डिस्क का डेटा रिकवर कराने, तो ट्रस्ट मी गाइज, सौ सौ जीबी के लोग बीस बीस तीस तीस चालीस चालीस हजार रुपए मांग लेते हैं। डिपेंड करता है आपकी हार्ड डिस्क कितनी ज्यादा खराब है। तो data recovery is extremely important. और आज की इस वीडियो में हम आप लोगों से ऐसी ही हार्ड डिस्क डिस्कस करने वाले हैं जो अपने प्राइस सेगमेंट में बेस्ट रहेगी और उनमें आपको बेस्ट टू बेस्ट फीचर्स मिल पाए। इसके अलावा एक दो चीज और है जो हमें हार्ड डिस्क में ध्यान रखनी चाहिए, वो है ड्यूरेबिलिटी, क्योंकि जितनी ज्यादा ड्यूरेबल होगी उतनी अच्छी होगी। छोटा सा कंपोनेंट होता है बिल्कुल इतना सा, तो ये गिर भी सकता है, कहीं लग भी सकता है, तो ये ना ड्यूरेबल होनी चाहिए। अब क्या होता है, आजकल मार्केट में आपको अलग-अलग तरीके की हार्ड डिस्क मिल जाती है जिसमें जो है शॉक प्रूफ या इस तरीके के लेयर्स रहती है जो गिरने के बाद में भी हार्ड डिस्क को खराब होने से बचाती है। तो इस चीज का भी यहाँ पर हमने ध्यान रखा है। इसके अलावा कनेक्टिविटी भी होनी चाहिए, विंडोज से, मैक ओएस से या फोन से तो कम से कम एटलीस्ट कनेक्ट होनी ही होनी चाहिए।
एंड वारंटी भी अच्छे से अच्छी मिलनी चाहिए, बिकॉज अगर खराब हो जाए तो आप लोगों को तीन साल या पाँच साल की वारंटी मिले ताकि आप लोगों को रिप्लेस होकर आप लोगों की हार्ड डिस्क मिल जाए। तो ये तो थी भाई वे सभी चीजें जो आप लोगों को जाननी जरूरी है हार्ड डिस्क लेने से पहले। अब बात करते हैं इंडिया में आने वाली top 5 हार्ड डिस्क। तो यहाँ पर नंबर 5 पर हमने लिया भाई टोशिबा की तरफ से आने वाली हार्ड डिस्क। बहुत ही प्यारा प्रोडक्ट है अपने ब्रांड की तरह। यूएसबी 3.0 के साथ में अपने को ये मिलती है भाई, और इसमें आपको 110 एमबी पर सेकंड की स्पीड मिलती है। ये जितने भी हार्ड डिस्क मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ ये सभी आपको अलग-अलग कैपेसिटी में मिल जाएगी। हर एक कैपेसिटी की हार्ड डिस्क का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन बात करें इस टोशिबा की हार्ड डिस्क की, तो इसमें आपको भाई इंटरनल शॉक सेंसर मिलता है। जो चीज मैंने आप लोगों को बताई कि गिर जाए तो जो शॉक हो उसको एब्जॉर्ब कर ले और आपकी हार्ड डिस्क पे कोई इंपैक्ट उस चीज का ना आए। और इसके अलावा आप लोगों को ना पासवर्ड प्रोटेक्शन भी मिल जाता है, जिसकी वजह से आप लोगों का डेटा सेफ रहेगा। कोई और इंसान इतनी इजीली अगर चोरी भी हो गई, कुछ भी हो गया, तो आपके डेटा को एक्सेस नहीं कर सकता। 200 ग्राम वेट के साथ में आती है भाई ये। विंडोज पे भी इजीली चल जाएगी, मैक ओएस और फोन से भी इजीली कनेक्ट हो जाएगी। और तोशिबा इस हार्ड डिस्क पे देता है 3 ईयर वारंटी। और बात करें प्राइस की, तो एक टीबी वाले वेरिएंट का प्राइस आज की डेट में अराउंड 4000 रुपीज है। 2 टीबी 4 टीबी में आती है। सभी के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। लेकिन इस प्राइस रेंज में एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन ये हो सकता है। नंबर 2 पर आती है दोस्तों WD की तरफ से आने वाली, Western Digital की तरफ से आने वाली हार्ड डिस्क, वही सेम जो मेरे पास में भी है। ये मेरे पास बेसिकली 2 टीबी वाला वेरिएंट है, क्योंकि ये लगभग उस टाइम पे पाँच साढ़े पाँच हजार का आ गया था। बट ये आपको ना बेसिकली 1 टीबी, 2 टीबी, 4 और 5 टीबी के ऑप्शन में भी मिल जाती है। बहुत ही अच्छी ब्रांड है, बहुत ही पहले से जो है हार्ड डिस्क बनाते हुए आ रही है। और खास बात यह है कि ये काफी ज्यादा लाइट वेट एंड काफी ज्यादा ड्यूरेबल हार्ड डिस्क। और इसमें ना आपको पासवर्ड प्रोटेक्शन मिलता है विद 256 बिट एनक्रिप्शन। तो इस एनक्रिप्शन से क्या होगा ना, आप लोगों का डेटा सेफ रहेगा। No one will be able to access your data. And data recovery का ऑप्शन भी आप लोगों को इसके साथ में मिल जाएगा। जब आप इसको अपने पीसी से कनेक्ट करोगे तो आप लोगों के सामने एक सॉफ्टवेयर आएगा जिसमें जो है आप अपना सारा बैकअप ले सकते हो। 170 ग्राम का काफी लाइट वेट प्रोडक्ट है ये, और विंडोज में भी इजीली कनेक्ट हो जाता है, फोन में भी कनेक्ट हो जाता है और मैक ओएस में भी कनेक्ट हो जाता है। 3 साल की वारंटी जो है WD इस प्रोडक्ट पे देती है और बहुत ही शानदार प्रोडक्ट होने वाला है। मैं पर्सनली इसको पिछले 2 साल से यूज कर रहा हूँ। और इसके 1 टीबी वाले वेरिएंट का प्राइस आज की डेट में है अराउंड 4200 रुपीज। अलग अलग वेरिएंट में आते हैं जैसे कि मैंने बताया, सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। लेकिन अब बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट पर, और भाई ये आती है सीगेट की तरफ से आने वाली external hard disk drive. अब सीगेट ना बहुत ज्यादा पॉपुलर है इस मार्केट में। इस हार्ड डिस्क में आपको यूएसबी 3.0 के साथ में 120 एमबी पर सेकंड की स्पीड मिल जाती है। 1 TB, 1.5 TB, 2 TB, 4 TB, even 5 TB के ऑप्शन में भी आप लोगों को ये सीगेट की हार्ड डिस्क मिल जाएगी। बहुत ही लाइट वेट है, अराउंड 160 ग्राम, एंड इसमें भी आपको पासवर्ड प्रोटेक्शन मिल जाता है। खास बात यह है कि इसमें आपको मिलती है एल्यूमिनियम बॉडी, जो कि दिखने में बहुत ही ज्यादा प्यारी लगती है। और कनेक्टिविटी की बात करें तो भाई विंडोज से भी कनेक्ट हो जाएगी, मैक ओएस से, फोन से तो कनेक्ट हो ही जाएगी। इसके अलावा एक्सबॉक्स और प्ले स्टेशन से भी आप अपनी इस हार्ड डिस्क को कनेक्ट कर सकते हैं। इस हार्ड डिस्क में आपको 3 साल की वारंटी मिलती है और साथ-साथ में तीन साल की डेटा रिकवरी सर्विसेज भी आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। आज की डेट में एक टीबी की हार्ड डिस्क का प्राइस होने वाला है around four thousand, but one of the best option आप लोगों के लिए डेफिनेटली रहने वाली है। इनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब सेकंड नंबर पर भी भाई हमने यहाँ पर सीगेट की ही हार्ड डिस्क ली है, इसका नाम है Seagate one touch hard disk. ये भी आपको एक टीबी, दो टीबी, चार और पांच टीबी के ऑप्शन में मिल जाएगी। वन ट्वेंटी पर सेकंड की स्पीड के साथ में मिलती है, USB three point O and password protection और एल्यूमिनियम बॉडी भी मिल जाती है इस वाली हार्ड डिस्क में भी। आप वेट भी काफी कम है, लगभग वन सिक्सटी ग्राम। इसके साथ साथ में तीन साल की वारंटी भी आप लोगों को मिलेगी। और इसमें एक खास चीज है कि इसमें आपको वन टच बैकअप मिलता है, मतलब एक टच से आप अपने पूरे डेटा का बैकअप ले सकते हो और तीन साल की डेटा रिकवरी सर्विसेज भी इस हार्ड डिस्क के साथ में आप लोगों को मिल जाती है। प्राइस आज की डेट में लगभग फोर थाउजेंड से फोर थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज होने वाला है, बट बहुत ही प्यारा ऑप्शन आप लोगों के लिए होने वाला है। अब जो प्रोडक्ट आता है नंबर वन पर भाई, ये बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है। इसका नाम है भाई ट्रांसेंड की portable HDD hard disk drive. दोस्तों ये बहुत ही प्रीमियम प्रोडक्ट है। यूएसबी 3.1 के साथ में आप लोगों को ये मिलती है और जो इसकी स्पीड मिलती है ना वो मिलती है आपको फाइव जीबी पर सेकंड की। मतलब इतनी ज्यादा स्पीड आप लोगों को यूजुअली आराम से किसी और हार्ड डिस्क में देखने को नहीं मिलेगी इस प्राइस सेगमेंट में। एंड ये आपको एक टीबी और दो टीबी दोनों ऑप्शन में अवेलेबल मिल जाती है। और इसमें ना आप लोगों को क्विक रिकनेक्ट बटन भी मिल जाता है और साथ साथ में वन टच बैकअप भी मिल जाता है। सिर्फ एक टच पे पूरा डेटा का आप बैकअप ले सकते हो, वो भी 256 AES hardware encryption के साथ में। तो आप लोगों का जो डेटा होगा वो भी कंप्लीटली सेफ रहने वाला है। इसका जो वेट है वहां पर थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है, लगभग 227 ग्राम वेट के साथ में आप लोगों को ये मिलती है। And three layer anti shock proof भी इसमें आप लोगों को मिलता है, मतलब अगर गिरेगी भी ना तो आपका मैक्सिमम शॉक जो होगा वो एब्जॉर्ब कर लेगी आप लोगों की HDD और खराब नहीं होगी, इसकी ड्यूरेबिलिटी बनी रहेगी। तीन साल की वारंटी मिलती है। जो कनेक्टिविटी है वो आप विंडोज से भी कर सकते हो, मैक से भी कर सकते हो एंड अपने फोन से भी कर सकते हो। जैसे कि मैंने बताया वन टीबी एंड टू टीबी दोनों सेगमेंट में आप लोगों के मिल जाती है। और जो उसका प्राइस होने वाला है आज की डेट में वन टीबी वेरिएंट का वो अराउंड फोर्टी एट से फोर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज के आसपास होने वाला है। दोस्तों ये one of the best option आप लोगों के लिए हो सकता है क्योंकि इसकी स्पीड बहुत ही ज्यादा है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया। इवन इन पांचों हार्ड डिस्क में से आप किसी भी हार्ड डिस्क को कंसिडर कर सकते हो और किसी भी स्टोरेज कैपेसिटी में कर सकते हो एज पर योर रिक्वायरमेंट। ये सभी के सभी सबसे बेस्ट प्रोडक्ट है फिलहाल के टाइम में इंडिया में आने वाले। इन सभी हार्ड डिस्क के जो बेस्ट बाय लिंक्स होंगे वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से जाके इनको चेकआउट कर सकते हैं। So that's it for today guys. I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी जरूर कर दें। हेल्पफुल लगी हो तो लाइक जरूर करें। कोई डाउट हो, क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो feel free to comment down below. इसके अलावा आप लोग हमारे इंस्टाग्राम पे भी हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। आप हमारा इंस्टाग्राम हैंडल आप लोगों को यहीं कहीं दिख रहा होगा। तो see you guys in the next video. Thanks for watching. Prashant Chaudhary.